Hello everyone, welcome to the my YouTube channel. आज हम लोग कलेक्टिव noun को डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद में कलेक्टिव noun के साथ ही इसके बाद टॉपिक जो आता है वो है फेमिनाइन एंड मैस्कुलाइन noun का। उसके बाद में आपका noun आज टोटली फिनिश हो जाएगा। हम उसके बाद Pronoun स्टार्ट करेंगे। तो आप सारे जो प्रीवियस मेरे लेक्चर्स हैं noun से रिलेटेड वो सारे के सारे देख लीजिए। स्टार्ट करते हैं कलेक्टिव नाउन्स को। Collective nouns are words for groups of people, people, animals और थिंग्स। क्या कह रहा है? Collective nouns are words for groups of people, animals और थिंग्स। मतलब कलेक्टिव noun शब्द होते हैं किसके? जो लोगों का ग्रुप है, जानवरों का ग्रुप है या चीज़ों का ग्रुप है, ऐसे नाउनों को कलेक्टिव noun कहा जाता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल देख सकते हो, These are nouns for groups of people, a family, a crew, an orchestra, an audience, a gang, a band, a group, a एक इसको क्या बोलेंगे? C H O I R, इसको प्रोनाउंसिएट करके बताइए। ए, इसको बोलेंगे क्योर, इसको क्योर बोलेंगे। A team, a class. Okay, ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल अभी आपने आ, मैंने रीड किए हैं, ये सारे के सारे आपके कलेक्टिव noun है। फैमिली एक कलेक्टिव noun है जिसमें बहुत सारे आ, हमारे परिवार आ जाते हैं या हमारे हमारा खुद का हमारी खुद की फैमिली आ जाती है। फैमिली एक ऐसा कलेक्टिव noun है जो सिंगुलर और प्लूरल दोनों तरह से यूज़ किया जाता है। ये आप आगे वाले पॉइंट में देखने वाले हो। ओके, तो ये फैमिली आपको समझ आ गया, कलेक्टिव noun है। फैमिली के अंदर कितने सारे लोग रहते हैं? बहुत सारे, छः, किसी की छः लोगों की फैमिली होती है, किसी की सात लोगों की फैमिली होती है। ओके, एंड फैमिली में हमारे सारे परिवार भी आ जाते हैं, उसको भी हम फैमिली बोलते हैं। फैमिलीज, फैमिलीज बोलते हैं कि फैमिली बोलते हैं, ये बताइए आप पहले मुझे, ये क्लियर होना चाहिए पहले आपको। ओके, फैमिली का जो एग्जाम्पल मैंने नीचे दिया है वो भी हम देखने वाले हैं अभी, लेकिन फैमिली आपका एक कलेक्टिव noun है, ये बात आप बिल्कुल ध्यान से इसको, इस चीज़ को समझिए। ओके, क्रू, क्रू होता है विमान चालकों का दल, जैसे कि पायलट वगैरह होते हैं या जहाज के जो चालक होते हैं उनको क्रू कहा जाता है। क्रू मतलब विमान चालकों का दल। ओके, अब बात आती है ऑर्केस्ट्रा। ऑर्केस्ट्रा एक बैंड होता है, तो ऑर्केस्ट्रा में जितने भी लोग, जैसे कोई बैंड बजाता है, कोई कुछ और बजाता है, तो ये सारे के सारे मिलकर ऑर्केस्ट्रा कहलाते हैं, एन ऑर्केस्ट्रा। क्लियर है? ऑडियंस, ऑडियंस मतलब कि आपकी एक भी ऑडियंस हो सकती है, दो लोगों की ऑडियंस हो सकती है आपके पास। जैसे यूट्यूब पर आप मेरी फैमिली हो एक, एक तरीके से, जितने भी सब्सक्राइबर हैं वो एक फैमिली है, तो उनको मैं ऑडियंस भी बोल सकता हूँ, फैमिली भी बोल सकता हूँ। तो ये आपके ऑडियंस भी एक कलेक्टिव noun है। ऑडियंस के अंदर ज़्यादा लोग आ जाते हैं और उस पूरे ज़्यादा के ज़्यादा लोगों को हम ऑडियंस के नाम से यहाँ पर डिनोट करते हैं ऑडियंस, तो ये कलेक्टिव noun है। क्लियर है? कलेक्टिव noun क्लियर हो रहा है आपको? बिल्कुल ध्यान से सारी चीज़ों को समझिए। एक गैंग, गैंग भी आपका कलेक्टिव noun है। जैसे कुछ, जैसे कि कुछ लुटेरे होते हैं, उनकी गैंग होती है। ओके, आपने मूवीज़ भी देखी होंगी। तो गैंग मतलब, मतलब दो या दो से अधिक लोग उसमें हो जाते हैं एक साथ, पूरे के पूरे ग्रुप को गैंग से डिनोट यहाँ पर हम कर रहे हैं, गैंग, गैंग से हम इसे समझा रहे हैं, तो गैंग आपका कलेक्टिव noun हो जाएगा। क्लियर है? ए बैंड, बैंड और ऑर्केस्ट्रा, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। ऑर्केस्ट्रा भी बैंड ही होता है और बैंड भी बैंड होता है। तो बैंड के अंदर जितने भी लोग हैं उनको किससे हम डिनोट कर रहे हैं? बैंड से डिनोट कर रहे हैं। तो बैंड आपका कलेक्टिव noun हो गया। बैंड के अंदर जितने भी लोग हैं सब कलेक्ट करके, कलेक्टिव noun that means सारे के सारे जितने भी लोग हैं वो कलेक्ट होके एक नाम दे दिया गया, बैंड बन गया उनका। तो बैंड क्या हो गया? कलेक्टिव noun हो गया। इतना क्लियर है। एक ग्रुप, ग्रुप में बैंड के अंदर, बैंड भी एक ग्रुप ही होता है जिसके अंदर बहुत सारे लोग होते हैं म्यूजिक से रिलेटेड। एंड ग्रुप में किसी भी चीज़ का ग्रुप हो सकता है, जैसे कि आप चार पांच चीज़ों का ग्रुप बना रहे हैं, आपके पास जैसे आप पानी पी रहे हैं तो कम बोतल है आपके पास में, पानी की बोतल है, चार पांच बोतल है, चार पांच बोतलों का एक ग्रुप हो गया। ओके, तो वो भी कलेक्टिव noun में आ जाता है ग्रुप। क्लियर है? और उसके बाद में एक क्योर तो मैंने समझा ही दिया है, और एक टीम, क्योर का मीन होता है गाइज, क्योर का मीन होता है, आप इसको वैसे कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए डाउट छोड़ रहा हूँ, मुझे याद तो है बट मैं अभी आपके लिए डाउट छोड़ा हूँ, कमेंट करके बताइए C H O I R को प्रोनाउंसिएट कैसे करोगे, उसे प्रोनाउंसिएट करके देखो और उसका हिंदी में मीन क्या होगा या इसका मीन क्या है, आप कमेंट करके मुझे बताइए। ओके, टीम प्लेयर्स की टीम हो सकती है एंड स्टूडेंट्स की टीम, तो स्टूडेंट्स भी टीम बना सकते हैं बिल्कुल, क्रिकेट खेलने के लिए, फुटबॉल खेलने के लिए, अलग अलग गेम्स में टीम होती हैं, तो टीम आपका कलेक्टिव noun है। क्लियर है? क्लास, स्टूडेंट्स की क्लास, क्लास आपका क्या है, एक कलेक्टिव noun है। क्लियर है? तो collective nouns are words for groups of people, animals और थिंग्स। कलेक्टिव noun क्या है, एक वर्ड है, वर्ड, वर्ड्स है किसके, लोगों के, जानवरों के और चीज़ों का एक ग्रुप, जिस ग्रुप को हम अलग अलग वर्ड से समझते हैं, वो सारे के सारे वर्ड आपके कलेक्टिव noun कहलाते हैं। जैसे कि ये family, a crew, an orchestra, an audience, a gang, a band, a group, a choir, choir, a team, a class. Okay, इसका प्रोनाउंशिएट आप कीजिए बिल्कुल, C H O I R को आप क्या पढ़ेंगे, क्योर बोलते हैं इसको, क्योर, एंड इसका मीन होता है इसका मीन मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, आप लोगों के लिए मैं छोड़ रहा हूँ इसको, इसका आंसर कमेंट कीजिए। C H O I R का मीन क्या होता है? ओके, आगे बढ़ते हैं। Many collective nouns can be used with a singular और प्लूरल वर्ब, जैसे कि my family was happy to see me, and second है my family were happy to see me. My family was happy to see me, इसको दो तरह से आपने यूज किया। सिंगुलर वर्ब के साथ भी आप इसे यूज कर रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब के साथ में। वॉज वर आपकी हेल्पिंग वर्ब होती है, आप सेंटेंस सीखेंगे तो आज आगे क्लियर हो जाएगा, बट अभी जान लीजिए वॉज और वर आपका क्या है, singular helping, sorry helping verb है वॉज और वर। ये बात आप क्लियर करें इस, इस चीज को, वॉज और वर आपकी हेल्पिंग वर्ब है, हैप्पी आपका मेन वर्ब हो गया। ओके, हैप्पी यानी खुश होना होता है, बताइए हैप्पी वर्ब है क्या नहीं? बिल्कुल कमेंट कीजिए। अभी मैं आपको वर्ब नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे बताइए हैप्पी वर्ब है क्या है, आप मुझे समझाइए। बट अभी मैं जो आपको समझा रहा हूँ वो चीज़ है कि कलेक्टिव noun, जो फैमिली वाला कलेक्टिव noun है फैमिली, वो दो तरह से यूज होता है, my family was happy to see me और my family were happy to see me. अब ये सेंटेंस पर डिपेंड करता है कि आप उसे किस वे में पढ़ रहे हैं, सिंगुलर वे में पढ़ रहे हैं, प्लूरल वे में पढ़ रहे हैं। सिंगुलर वे में पढ़ रहे हैं तो वॉज लगाएँगे हेल्पिंग वर्ब, और प्लूरल वे में पढ़ रहे हैं तो वर लगाएँगे हेल्पिंग वर्ब। जब आप सेंटेंस सीखेंगे तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएँगी। अभी कलेक्टिव noun के इतने एग्जाम्पल्स मैंने आपको समझाए, थोड़ा बहुत क्लियर हुआ। ओके, आगे बढ़ते हैं। सारे के सारे लेक्चर्स गाइज आपको सुनने हैं और बार-बार सुनने हैं और कमेंट करके अपने डाउट मुझसे डिस्कस करने हैं। मैं यहाँ प्रैक्टिस कराने वाला हूँ आपको। बाकी जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे उतना बेनिफिट आपको मिल पाएगा स्टडी में और काफ़ी बेनिफिशियल होंगे सारे के सारे लेक्चर। आप एसएससी एग्जाम देने जा रहे हैं या बैंक एग्जाम देने जा रहे हो तो ग-, आपको कम से कम GRAMMAR तो आनी चाहिए, या आप स्पोकन भी करना चाहते हैं तो GRAMMAR आपको अच्छे से आनी चाहिए। एंड एसएससी एग्जाम के लिए मैं यहाँ पर कोर्सेज चलाने वाला हूँ, बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए, मैं पढ़ाने वाला हूँ। बस आपका सहयोग चाहिए, आपकी हेल्प चाहिए। आप कमेंट करके मुझे बताइए कि सर आप आगे की वीडियोस अपलोड कीजिए, आपका पढ़ाने का, अ, मैं ऑलरेडी गाइस unacademy पर टीच कर चुका हूँ, इसलिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, मैं पढ़ाने वाला हूँ आप लोगों को। अब बिल्कुल टोटली आपको अच्छे अच्छे कोर्सेज मिलेंगे English grammar से रिलेटेड, एंड आपकी सेंटेंस, आपके एक्टिव पैसिव वॉइस, आपके ईडियम फ्रेजेस, सारी चीज़ें मैं कराने वाला हूँ। बस आप कमेंट कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। But the following collective nouns always take a plural verb.
ये जो आपके तीन यहाँ पर लिखे गए हैं, कैटल, पीपल और द पुलिस, ये हमेशा, इसको बिल्कुल आप कंठस्थ कर लीजिए, ये हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब के साथ में आते हैं या प्लूरल वर्ब के साथ में आते हैं। कैटल हो गया, पीपल हो गया और द पुलिस हो गया। कैटल आप समझते हैं पशुओं का समूह या मवेशी जिन्हें हम कहते हैं वो कैटल हो जाता है। पीपल, पीपल मतलब आपके लोग, ओके। तो ये आपके हमेशा इन तीनों को आप बिल्कुल कंठस्थ कर लीजिए, कैटल, पीपल और द पुलिस, ये हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगेगी। कैटल वर लगेगा, पीपल वर लगेगा, या कैटल आर लगेगा, पीपल आर लगेगा, द पुलिस आर, इस तरीके से ये हमेशा प्लूरल वर्ब के साथ में यूज होते हैं या इनके साथ प्लूरल वर्ब यूज होती है। क्लियर है? बिल्कुल। ये अब सारी चीज़ें अपने मन से नहीं पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल बहुत ही अच्छी बुक है, उसमें से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और ये करेक्ट है। आप सारे के सारी चीज़ों को पढ़ते चलिए, आगे हम सेंटेंस बनाएंगे तब ये सारी चीज़ें वहाँ यूज़ होने वाली हैं। आप बेफिक्र रहिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं guys, cattle, people, the police, ये हमेशा प्लूरल वर्ब के साथ में यूज होंगे। क्लियर है? इतना क्लियर है भी? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Here are more collective nouns that are used for groups of people, animals और थिंग्स। अब यहाँ पर बहुत सारे कलेक्टिव noun इन्हें लिख दिए हैं जो कि लोगों के लिए है, एनिमल के लिए और चीज़ों के लिए। जैसे ए ब्रूड ऑफ चिकन्स, अब ये भी आप ध्यान से समझिए, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्प करने वाली है सारी चीज़ें। ए ब्रूड ऑफ चिकन्स मतलब कि जो मुर्गी के बच्चे होते हैं, चूजे होते हैं, उनका एक दल क्या कहलाए, ब्रूड ऑफ चिकन्स। वहां पे ग्रुप नहीं बोलोगे, ग्रुप ऑफ चिकन्स नहीं बोलोगे, ब्रूड वर्ड यूज होता है। इसको बिल्कुल समझ लीजिए, ब्रूड वर्ड यूज होता है। आप जब भी मुर्गियों के, मुर्गियों के ग्रुप को दर्शाएंगे तो ब्रूड करके दर्शाएंगे, मुर्गियों के बच्चों के ग्रुप को दर्शाएंगे तो चूजों के लिए आप ब्रूड करके लगाएंगे, ब्रूड ऑफ चिकन्स होता है। इतना क्लियर है? बिल्कुल क्लियर हो रहा है आपको? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। A band of musicians, musician, music, musicians का क्या बोलते हैं इसको, प्रोनाउंशिएट कीजिए, मैं प्रोनाउंशिएट में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। म्यूजिशियंस, म्यूजिशियंस का हो जाएगा a band of musicians, okay. तो बैंड लगेगा उसमें, आप ग्रुप नहीं लगाएंगे, एक ग्रुप ऑफ म्यूजिशियंस नहीं करेंगे आप। ए स्कूल ऑफ फिश, मछलियों के समूह को आप स्कूल करके लिखते हैं, ए स्कूल ऑफ फिश, बिल्कुल इसको कंठस्थ कर लीजिए। ए बंच ऑफ कीज, चाबियों के ग्रुप को बंच बोलो, गुच्छा, चाबियों का गुच्छा, a bunch of keys. A class of pupils, जो स्टूडेंट को एक क्लास ऑफ स्टूडेंट भी आप लिख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पपिल्स का मीन होता है गाइस शिष्य, एक गुरु और शिष्य की जो रिलेशन होता है वो बहुत ही अच्छा रिलेशन होता है, उसमें गुरु अपने शिष्यों को समझता है और शिष्य गुरु की हेल्प करते हैं। तो वहाँ पर क्या हो जाता है, एक क्लास ऑफ पपिल्स, वहाँ पर क्लास आने वाला है, ओके।
ठीक है। एक कलेक्शन ऑफ बुक्स, यहाँ पर कलेक्शन आएगा, बुक्स के ग्रुप को आप डिनोट करेंगे तो कैसे लिखेंगे, कलेक्शन ऑफ बुक्स। क्लियर है? Okay. A deck of cards, जितने भी कार्ड होते हैं, आपने ताश के पत्ते देखे हैं, तो उनकी गड्डी को डेक बोलते हैं, deck. Okay, a deck of cards, a fleet of ships, ठीक है, ए फ्लीट ऑफ शिप्स, यहाँ पर जहाज जो, जो होते हैं, जहाजों के समूह को आप फ्लीट करके दर्शाएँगे, fleet of ships. A flock of sheep, flock मतलब झुंड होता है, भेड़ों के, भेड़ों के समूह को आप फ्लॉक से दर्शाएँगे एंड जहाजों के समूह को आप फ्लीट से दर्शाएँगे। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही है, कोई डाउट तो नहीं, कोई डाउट नहीं आना चाहिए गाइस, सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। और मैं तो चाहता हूँ आप सारी चीज़ों को समझिए ध्यान से और एक्ट कीजिए। आपको ग्रामर आनी चाहिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, वरना गड़बड़ हो जाती है। एग्जाम देने जाते हैं अगर आपने एक एक चीज़ को ध्यान से नहीं पढ़ा है, ओके, बिल्कुल फोकस के साथ में आपने स्टडी नहीं की है, समझा नहीं एक एक चीज़ को, तो एरर आने ही आने हैं एग्जाम में, इसलिए ध्यान से पढ़िए। A brood of chickens, a band of musicians, musi-, uh, musicians, a school of fish, a bunch of keys, a class of pupils, a collection of books, a deck of cards, a fleet of ships, a flock of sheep. भेड़ों के समूह को आप फ्लॉक से दी-, अ, दर्शाते हैं, ओके, फ्लॉक लिखते हैं, फ्लॉक ऑफ शीप, वहाँ ग्रुप मत लिख देना, गलत हो जाएगी। एक ग्रुप ऑफ शीप मत लिख देना, भेड़ों का समूह, एक ग्रुप ऑफ शीप ऐसे मत लिख देना। एक फ्लॉक ऑफ शीप होता है, उनके झुंड को फ्लॉक से दर्शाते हैं, जहाजों के झुंड, जहाजों के समूह को फ्लीट से दर्शाते हैं, कार्ड के समूह को डेक बोलते हैं, बुक्स यानी कि कलेक्शन वहाँ पे वर्ड यूज होगा, पपिल्स के लिए क्लास यूज होगी, कीज के लिए बंच यूज होगा, फिश के लिए स्कूल यूज होगा, म्यूजिशियंस के लिए बैंड यूज होगा और चिकन्स के लिए ब्रूड यूज होगा। क्लियर है? एक गैगल ऑफ गीज, गीज मतलब आप कह सकते हैं हंस होते हैं या बतख होती है। बताइए इसका जो सिंगुलर वे होता है, गीज प्लूरल फॉर्म है, प्लूरल, प्लूरल noun है, किसके लिए? गूज, गूज मतलब होता है हंस, गूज मतलब हंस होता है और गीज उसका प्लूरल फॉर्म है और इनके लिए गैगल वर्ड यूज होता है, gaggle, G A double G L E, gaggle. बाकी गूज का आप मीन सर्च कीजिए, जी डबल ओ एस ई, उसका मीन क्या है आप बिल्कुल क्लियर कीजिए, डिक्शनरी उठाइए। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आपकी पढ़ाई नहीं होने वाली। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। एक गैंग ऑफ रॉबर्स, रॉबर्स मतलब लुटेरे, उनकी गैंग, उनको गैंग बोलते हैं। क्लियर है? ये भी एक कलेक्टिव noun हो गया, गैंग ऑलरेडी एक कलेक्टिव noun है एंड आप रॉबर्स के लिए गैंग वर्ड यूज करने वाले हैं, वहां पर कुछ और नहीं आप लिखेंगे, ठीक है। Okay, a herd of cattle, cattle मतलब मवेशी, पशुओं के झुंड को आप हर्ड करके डिनोट करेंगे। ए हर्ड ऑफ कैटल, क्लियर है? A herd of cattle, a litter of cubs. Cubs का मीन होता है गाइस शेर के बच्चों को कब कहा जाता है, कब्स आप कह सकते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं तो, तो उनके समूह को आप लिटर से डिनोट करेंगे, एक्स, सॉरी, एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करेंगे या लिखेंगे उसको, a litter of cubs. Clear है? इतना क्लियर हो रहा है? आराम आराम से चलना है गाइस, हर एक चीज को समझना है और गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ए लिटर ऑफ कब्स, शेर के बच्चे, तो आप लिटर से उसे दर्शाएँगे। A pod of whales, a pod of whales, जो वेल मछली होती है उनके समूह को आप पॉड कहते हैं, pod, P O D pod, a pod of whales. A pack of wolves, भेड़ियों के समूह को आप पैक बोलते हैं, pack, W O L F wolf, wolf मतलब भेड़िया, और ज्यादा भेड़िया है तो वुल्फ्स हो जाएगा, और इनके समूह को पैक करके दर्शाते हैं, पैक ऑफ वुल्फ्स। क्लियर है? A pride of lions, okay, शेरों के समूह को आप प्राइड से दर्शाते हैं और शेर के बच्चे के समूह को आप लिटर से दर्शाते हैं, जो हमने पहले देखा है, litter of cubs, a pod of whales, a pack of wolves. Clear है? भेड़ियों के समूह को आप पैक से दर्शाते हैं, प्राइड ऑफ लॉयंस, शेरों के समूह को आप प्राइड से दर्शाते हैं। A set of stamps, stamp मतलब जो स्टाम्प, स्टाम्प होता है ना, स्टाम्प, तो उनके समूह को सेट बोलते हैं, set. A set of stamps. A swarm of bees, मधुमक्खियों के समूह को आप swarm, S W A R M, swarm हो जाएगा, a swarm of bees. A troupe of actors, a troupe of actors, कलाकारों के दल को आप ट्रॉप बोलते हैं, T R O U P E. बाकी आप इसे प्रोनाउंसिएट कीजिए, इसका राइट प्रोनाउंसिएशन क्या होगा बिल्कुल करके देखिए, ट्रॉप ही नहीं बोलेंगे इसको, ट्रॉप बोलेंगे। A troupe of actors, a troupe of actors, कलाकारों के दल को ट्रॉप बोलेंगे। ए टीम ऑफ प्लेयर्स, खिलाड़ियों की समूह को आप टीम कहते हैं, किसी भी टीम के प्लेयर हो सकते हैं, फुटबॉल, क्रिकेट, ओके, तो वहां पर टीम वर्ड यूज होता है। क्लियर है? वो एक कलेक्टिव noun हो गया, और आप ग्रुप को दर्शाने के लिए, प्लेयर, प्लेयर्स के ग्रुप को दर्शाने के लिए टीम वहां पर यूज करेंगे। सारे के सारे एग्जाम्पल्स आप बिल्कुल समझ लीजिए कि बुक्स के ग्रुप को दर्शाना है तो कलेक्शन बोलोगे, कोई कार्ड है तो उन कार्ड, कार्ड का जो ग्रुप होता है, जैसे कि ताश के पत्ते, उनको डेक बोलते हैं। क्लियर है? एक एक चीज को समझते चलिए। ए फ्लाइट ऑफ स्टेप्स, सीढ़ियों के समूह को आप फ्लाइट से दर्शाएँगे, फ्लाइट ऑफ स्टेप्स। इतना क्लियर है? बाकी पढ़ते रहिए गाइस, डाउट निकलने चाहिए स्टडी में, डाउट नहीं निकलेंगे तो मतलब आपकी स्टडी प्रॉपर वे में नहीं हो रही है। आप पढ़िए और थोड़ा बहुत मुझसे भी एरर निकल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि टीचर बिल्कुल ही सही पढ़ा देता है, कुछ ना कुछ गलतियां टीचर छोड़ता है और इतनी गलतियां नहीं होनी चाहिए आप लोगों को, क्योंकि मैं ऑलरेडी बुक में से पढ़ा रहा हूँ, आपको गलतियाँ नहीं है। एंड मुझे ऑलरेडी इंग्लिश आती है, ऐसा नहीं कि मुझे इंग्लिश नहीं आती है, बाकी मैं अपनी मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग मेहनत कीजिए, एग्ज़ाम दीजिए। और अगर आप प्रैक्टिस सेट लगा, लगा रहे हैं, किसी एसएससी का एग्ज़ाम कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप कमेंट करके जो जो चीज़ें मैं आपसे पूछ रहा हूँ कमेंट करके मुझे भी बताइए कि सर यहाँ पर ये होगा।
ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपको आता है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें चल रही हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ओके, हम अभी noun पढ़ रहे हैं, noun आज फिनिश हो जाएगा, उसके बाद में Pronoun हम स्टार्ट करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, masculine and feminine nouns. Masculine nouns are words for man and boys and male animals. नाम से ही यहाँ पर समझ आ रहा है, मैस्कुलाइन मतलब जो मैन के लिए जो वर्ड आने वाले हैं या लड़कों के लिए, जो मतलब कि यहाँ पर आ, मेल मेल कैंडिडेट के लिए जो वर्ड noun यूज होते हैं वो मैस्कुलाइन noun होते हैं, और फीमेल लोगों फीमेल कैंडिडेट के लिए जो noun यूज होंगे वो फेमिनाइन नाउन्स होंगे। Feminine nouns are words for women and girls and female animals. Clear है? ओके, आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल्स देखते हैं। Bride, bridegroom, rooster, hen, lion, lioness, king, queen, boy, girl, man, woman, prince, princess, steward, stewardess, waiter, waitress. इतना क्लियर है आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल में हमने देखा ब्राइड। ब्राइड का मीन होता है गाइस, ब्राइड का मीन होता है दुल्हन, और ब्राइड ग्रूम का मीन होता है दूल्हा। ओके, तो ब्राइड कौन सा noun हो गया? ब्राइड आपका हो गया फेमिनाइन noun, और ब्राइड ग्रूम आप, आपका हो गया मैस्कुलाइन noun. इतना क्लियर है? ब्राइड मतलब दुल्हन और ब्राइड ग्रूम मतलब दूल्हा। रूस्टर का मीन होता है गाइस कॉक, या आप मुर्गा बोल सकते हो, कॉक हो जाता है रूस्टर का मीन, और हैन मतलब मुर्गी। क्लियर है? ओके। लॉयन मतलब शेर, लॉयनेस मतलब शेरनी, किंग मतलब राजा, क्वीन मतलब रानी, बॉय मतलब लड़का, ये सारी चीज़ें आपको आती है। गर्ल मतलब लड़की, मैन और वुमेन। मैन मतलब क्या हो गया? आदमी, और वुमेन मतलब औरत। एक मैन है तो एम ए एन लिखेंगे, ज़्यादा मैन है तो एम ई एन लिखेंगे, ये बात ध्यान दें। एक मैन है तो एम ए एन और ज़्यादा मैन है तो एम ई एन। वुमेन आपको क्लियर है, ज़्यादा वुमेन है तो W O M E N हो जाएगा। ओके, क्लियर है इतना? आगे बढ़ते हैं। प्रिंस, प्रिंस का प्रिंसेस हो जाएगा। स्टेवार्ड का मीन होता है गाइस कोषाध्यक्ष, जो कोषालय होते हैं ना अलग अलग, जैसे कि पैसे खजाना, सॉरी, जैसे कि राजा महाराजा के टाइम पे तो कोई होता था जहाँ पर वो पूरे पूरे पैसों पर या खजाने पर निगरानी रख, रखता था, उसे कोषाध्यक्ष कहते हैं, यानी कि कोषालय का अध्यक्ष, कोषा कोषाध्यक्ष। ओके, तो स्टेवार्डेस फीमेल में चला जाएगा। वेटर, वेटर की spelling W A I T E R होती है। वेटर मतलब बावर्ची आप बोल सकते हो। वेटर बावर्ची होते हैं? नहीं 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 नहीं, कुछ और होता है। वेटर को क्या बोलते हैं हिंदी में, आप मुझे कमेंट करके बताइए। और इसका प्लूरल हो जाएगा waitress, W A I T R E double S, waitress. Clear है? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर और भी मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन नाउन्स नीचे दिए गए हैं। Here are some more masculine and feminine nouns for people.
एक्टर का एक्ट्रेस हो जाएगा, ब्रदर का सिस्टर हो जाएगा, एम्परर का एम्प्रेस हो जाएगा। एम्परर मतलब क्या होता है, जो शासन करते हैं शासक, और शासिका एम्प्रेस हो जाएगा, फादर का मदर हो जाएगा। ये क्लियर हो रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? एक्टर मैस्कुलाइन noun है, उसका फीमेल क्या बनेगा, एक्ट्रेस हो जाएगा। एक्टर को हम एक्टर बोलते हैं और कोई फीमेल एक्टर होती है उसको एक्ट्रेस कहा जाता है। ब्रदर के साथ सिस्टर आता है, एम्परर के साथ एम्प्रेस हो जाता है, फादर का मदर हो जाता है, जेंटलमैन का लेडी हो जाता है। लेडीज एंड जेंटलमैन आपने बहुत सुना होगा, तो जेंटलमैन का फेमिनाइन noun बनेगा लेडी, ग्रैंडफादर का फेमिनाइन बनेगा, फेमिनाइन noun बनेगा ग्रैंड मदर, ग्रैंडसन का ग्रैंड डॉटर, हेडमास्टर आपने बहुत बोला होगा, लेकिन फीमेल अगर हेडमास्टर है तो क्या बोलेंगे, हेड मिस्ट्रेस बोलेंगे उसको। मैन का वुमेन हो जाता है, मास्टर का मिस्ट्रेस हो जाता है, नेफ्यू का नाइसी हो जाता है, प्रिंस का प्रिंसेस हो जाता है, सन का डॉटर हो जाता है, स्टेवार्ड का स्टेवार्ड स्टेवार्डेस हो जाता है, ये ऊपर के एग्जाम्पल आ गए। अंकल का आंट हो जाता है। ओके, विजार्ड, विजार्ड का मीन मुझे बताइए, विजार्ड का मीन क्या होता है, कमेंट करके बताइए। मैं आपको बता देता हूँ गाइस, विजार्ड का मीन होता है जादूगर। ओके, और विच का मतलब हो जाता है जादूगरनी, चुड़ैल, डायन। ओके, तो ये विच में हो जाता है। तो जितने भी मैस्कुलाइन फेमिनाइन noun अभी मैंने डिस्कस की करे हैं, आप इन सब चीज़ों को पढ़िए ध्यान से, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ओके, हर एक चीज़ को समझिए, और अगर कोई डाउट क्रिएट होता है तो मुझे कमेंट करके आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और अपना आंसर पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Here are some masculine and feminine nouns for male and female animals. Chicken, chicken category के अंदर रूस्टर आता है, यानी कि कॉक मुर्गा आता है और हैन आता है। कैटल मतलब पशुओं का झुंड होता है कैटल, उसके अंदर बुल आप लगा सकते हैं, बुल मतलब कि सांड हो जाता है और काऊ मतलब गाय हो जाती है। डियर मतलब बक, बक इसको जो मेल होता है उसे बक कहते हैं, बक मतलब हिरण और डोई मतलब हिरणी। जैक मतलब गधा और जैनी मतलब गधी। ओके, ड्रैक मतलब मेल डक और डक मतलब female duck. Fox, male fox और विक्सेन, विक्सन मतलब आपकी फीमेल फॉक्स। ठीक है, अब यहाँ पर आएगा गैंडर, गैंडर मतलब मेल हंस आप कह सकते हैं और गूज मतलब फीमेल हंस आप कह सकते हैं। ओके, गूज का मीन सर्च करके कमेंट कीजिए। स्टालियन, स्टालियन मतलब मेल हॉर्स हो गया और मेयर मतलब फीमेल हॉर्स आप कह सकते हैं, घोड़ी बोल सकते हैं। स्टालियन मतलब घोड़ा और मेयर मतलब घोड़ी। ये सारे की सारी चीज़ों को आप लोग कंठस्थ करते चलिए, because English में जितनी ग्रामर आप पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ वोकेबुलरी भी आपकी स्ट्रांग होना अति आवश्यक हो जाता है, कंपलसरी है, आपको वोकैब भी बढ़ाती चलने चलना है। ओके, ठीक है। मेल शेर है तो लॉयन, शेरनी है तो लॉयनेस, और रैम, रैम मतलब हो जाता है रैम मतलब मेल भेड़, ठीक है। और ईव मतलब मादा भेड़, फीमेल ईव और मेल रैम, शीप कैटेगरी के अंदर ये आ रहे हैं। क्लियर है इतना, कोई डाउट तो नहीं? चलिए, टाइगर, टाइगर मतलब शेर, सॉरी चीता होता है, टाइगर मतलब टी आई मेल है तो टाइगर और फीमेल है तो टाइग्रेस हो जाएगा। इतना क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आज लेक्चर ज़्यादा बड़ा हो रहा है, बस फिनिश होने वाला है गाइज, आपके noun फिनिश हो गए हैं। कल से जो भी वीडियो आपको मिलेगी वो Pronoun से रिलेटेड होगी। हम धीमे धीमे आगे बढ़ रहे हैं, आप सारी वीडियोस को देखिए और कमेंट जरूर कीजिए, because अगर जब तक आपकी कमेंट नहीं आएगी तो मुझे कैसे पता चलेगा आपको क्या कंटेंट, क्या चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं, मुझे कौन सी चीज़ें दोबारा से समझानी है। आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, हर एक चीज़ को समझाया जाएगा। बाकी सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए, इससे लाइव क्लासेस में आप लोगों की ले पाऊँ और आपको क्लियर तरीके से समझा पाऊँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। Nouns that end in E double S and R E double S often belong to the feminine gender. For example, actress, stewardess, lioness, tigress, princess और waitress. ये क्लियर है? जो noun E double S पे एंड होते हैं, आर ई डबल एस पे एंड होते हैं, वो फेमिनाइन जेंडर से रिलेट करते हैं। जैसे actress, R E double S last में आ रहा है, stewardess E double S last में आ रहा है, तो ई डबल एस और आर ई डबल एस अगर किसी noun के एंड में आते हैं तो वो फेमिनाइन noun होते हैं। इतना क्लियर है आपको? ठीक है। एक्ट्रेस का मीन आप जानते हैं, स्टेवार्डेस का मीन आप जानते हैं, लॉयनेस का मीन आप जानते हैं, टाइग्रेस का मीन आप जानते हैं, प्रिंसेस का मीन आप जानते हैं, अभी मैंने बताया आपको, और वेट्रेस का मीन भी आप जानते हैं। क्लियर है? Many nouns are used for both males and females. कुछ noun ऐसे होते हैं जो मेल और फीमेल दोनों के लिए यूज होते हैं। जैसे डॉक्टर, मेल और फीमेल डॉक्टर को आप डॉक्टर ही कहते हैं। ज्यादा डॉक्टर है, डॉक्टर्स हो गया, डांसर्स हो गया, ओके, साइंटिस्ट हो गया, हेयर ड्रेसर्स हो गया, अकाउंटेंट्स हो गया, पेरेंट्स हो गया, आर्टिस्ट हो गया, मैनेजर्स हो गया, डिजाइनर्स हो गया, पपल्स हो गया, इंजीनियर्स हो गया, सिंगर्स हो गया, लॉयर्स हो गया, टीचर्स हो गया। ये सारे के सारे noun आपके कलेक्टिव noun है और मेल और फीमेल दोनों के लिए आप यूज कर सकते हैं। इतना क्लियर है? बिल्कुल आराम आराम से चलेंगे गाइज, आराम आराम से समझते चलिए हर एक चीज को, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। We call these nouns common gender nouns. जो अभी हमने पढ़े हैं उनको हम कॉमन जेंडर noun कहते हैं। अब हमने कॉमन और प्रॉपर noun पढ़े थे, इतना पहले की वीडियोस में मैंने कॉमन और प्रॉपर आपको पढ़ाए थे, तो ये भी कॉमन noun ही है। डॉक्टर, हर एक डॉक्टर को आप डॉक्टर बोलते हैं, हर एक डांसर को आप डांसर बोलते हैं, मेल हो चाहे फीमेल हो, डांसर तो डांसर होता है, तो एक कॉमन हो गया। और साथ में इनके जेंडर सेम है, दोनों जेंडर के लिए यूज हो रहे थे, कॉमन जेंडर नाउन्स ये कहलाते हैं। इतना क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। सारी चीज़ें गाइज रिवाइज करते रहिए, वीडियोस को देखते रहिए, मैं भी रिवीजन करता रहता हूँ। इंग्लिश का तरीका फंडा यही है कि आप रिवीजन करेंगे, जितना रिवाइज करेंगे उतनी चीज़ें आपको बरकरार रहेंगी, सस्टेन रहेंगी आपके माइंड में और आप इजीली तरीके से कोई भी चीज़ कर पाएंगे जब आपके एग्जाम में आपके सामने क्वेश्चन आएगा। क्लियर है? एंड आप ग्रामर आपकी स्ट्रांग होगी तो स्पोकन करने में भी आपको काफ़ी मजा आने वाला है guys. Okay, we call these nouns common gender nouns. Clear है? Words for things that are neither male or neither male nor female are called neuter nouns. Okay, जो noun मेल और फीमेल कैटेगरी में नहीं आते वो न्यूटर नाउन्स कहलाते हैं। जैसे कि बेंच, बेंच ना तो मेल है ना फीमेल है, एक निर्जीव, ओके, एक निर्जीव चीज है, तो बेंच हो गया, लीव्स हो गया, फायर हो गया, मिरर हो गया, waterfall, ball, forest, building, gymnasium, broom. Broom का मीन होता है गाइस झाड़ू। Okay, playground, cake, rock, computer, sky, card, socks, floor, wind. Wind मतलब हवा, फ्लोर मतलब बताइए, फ्लोर मतलब फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर सुना है आपने, तो वही फ्लोर है। सॉक्स मतलब आपके मोजे हो गए, कार्ड आप जानते हैं, स्काई मतलब बादल हो गया, ओके, कंप्यूटर आप जानते हैं, रॉक, ये सारे सारे न्यूटर नाउन्स हैं, ये मेल या फीमेल कैटेगरी में नहीं आते हैं। ओके, तो ये न्यूटर नाउन्स कहलाते हैं। तो गाइज आपका noun का टॉपिक तो क्लोज हो गया, अब हम Pronoun अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। होप, I hope आपको सारे के सारे लेक्चर समझ आ रहे हैं। आप कमेंट भी कीजिए और चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। जिस जिसको English grammar नहीं आती जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आप ग्रामर सीखने वाले हैं। एंड मुझे कमेंट करते रहिएगा, आपको सारी चीज़ें मैं समझाता रहूँगा, कोई भी एरर नहीं आना चाहिए, ध्यान से सारी चीज़ों को पढ़िए और बेझिझक आप मुझे कमेंट कीजिए, कोई भी चीज़ आपको समझ नहीं आती है मैं उसका सॉल्यूशन आपको दूंगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भी चीज़ें हमें डिस्कस करनी है आगे, पूरी ग्रामर हम कब कवर करेंगे एंड फिर सेंटेंसेस पे आएंगे, active passive voice, direct indirect speech and story, सारी चीज़ें हम बनाने वाले हैं, ध्यान से बिल्कुल एक एक चीज़ को समझने वाले हैं। और इतनी कोई जल्दबाजी नहीं है मुझे लेक्चर अपलोड करने की, मैं आराम आराम से आपको लेक्चर दूंगा और लाइव क्लासेस जब होने लगेंगी तो आपको और भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एसएससी के स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर वो प्रिपरेशन कर रहे हैं। ये English grammar की क्लासेस उनको काफ़ी बेनिफिट देने वाली है। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, have a nice.